Hello everyone, welcome to MS Education TV. Twelfth class के जितने भी स्टूडेंट हैं एक बार इस वीडियो को ज़रूर देखें। इस वीडियो में आपको political science का कंप्लीट सॉल्यूशन देखने को मिलेगा। यदि आपको और भी सब्जेक्ट के सॉल्यूशन देखने हैं तो मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर जाके देख सकते हैं। और यदि आपको क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करने हैं विद आंसर तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको वेबसाइट का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप इनको डाउनलोड कर सकते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे पुलिस कार्यवाही द्वारा पुर्तगालियों से मुक्त करवाया गया था? तो इसका राइट आंसर है गोवा। सी ऑप्शन इसमें राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चीन ने भारत पर कब आक्रमण किया? तो इसका राइट आंसर है उन्नीस सौ बासठ में। तो इसमें जो ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कांग्रेस पार्टी द्वारा गरीबी हटाओ का नारा किस वर्ष के लोकसभा चुनाव में दिया गया था? तो इसका राइट आंसर है सन उन्नीस सौ इकहत्तर। तो इसमें जो सी ऑप्शन बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भाषा के आधार पर पंजाब राज्य का पुनर्गठन कब हुआ? तो इसका राइट आंसर है उन्नीस सौ छियासठ में। तो इसमें जो बी ऑप्शन क्या होगा, बिल्कुल राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूरोपीय संघ के झंडे में कितने सितारे हैं? तो इसमें बारह सितारे हैं। तो इसमें जो सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो ये वॉशिंगटन में स्थित है। तो इसमें जो डी ऑप्शन क्या होगा, बिल्कुल राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के प्रथम चुनाव आयुक्त कौन थे? तो इसका राइट आंसर है सुकुमार सेन, पश्चिम बंगाल से, 1950 से लेकर उन्नीस सौ अट्ठावन तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आंतरिक आपातकाल की घोषणा किस प्रधानमंत्री के काल में हुई? तो इसका राइट आंसर है इंदिरा गांधी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जून उन्नीस सौ चौरासी में पंजाब में कौन सा ऑपरेशन चलाया गया था? तो इसका राइट आंसर है operation blue star. Next question है, भारत में धर्म के आधार पर गठित किन्हीं दो दलों के नाम लिखिए। तो इसका राइट आंसर है मुस्लिम लीग, हिंदू महासभा। इसके और भी जो है आंसर हो सकते हैं क्योंकि यहाँ पे कोई भी आपको दो लिखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एनडीए का जो है फुल फॉर्म आपको बताना है, यानी कि इसका पूर्ण रूप बताना है। तो इसका मतलब होता है नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस, यानी कि राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन, यानी कि इसको शॉर्टकट में बोलते हैं जो है रा, जय और ग। रे का जो है रा का मतलब होता है राष्ट्रीय, जय का मतलब जनतांत्रिक और जो है ग का मतलब है गठबंधन। वैसे जो है एनडीए की फुल फॉर्म और भी होती है, आपको पता होगा, नेशनल डिफेंस एकेडमी। लेकिन यहाँ पे जो है ये फॉर्म यूज नहीं होगी क्योंकि इसके ब्रैकेट में यहाँ पे स्पेशल लिखा गया है रा जय ग, ठीक है। तो इसी के बेस पर जो है इसकी जो फुल फॉर्म होगी national democratic alliance. Next question है, पेंटागन अमेरिका में क्या है? तो ये क्या है, पेंटागन जो है अमेरिका का रक्षा मुख्यालय या फिर आप जो है इसको कह सकते हैं प्रतिरक्षा विभाग है और यह वॉशिंगटन में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कच्चा टी जो है टीवू द्वीप विवाद किन देशों के मध्य है? तो ये जो है भारत और श्रीलंका के बीच। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन का कोई एक कार्य बताइए, यानी कि इसके क्या कार्य है? तो यह मजदूरों और श्रमिकों के हितों की रक्षा के लिए नियम बनाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व व्यापार संगठन जिसको हम बोलते हैं W T O, world trade organisation, की स्थापना किस वर्ष की गई? तो इसका आंसर आप मुझे comment सेक्शन में बताएंगे ताकि मुझे पता चले आपने वीडियो को कंप्लीट देखा और आपको कितनी नॉलेज है, ठीक है। वैसे इसका आंसर बिल्कुल जो है आसान सा है, आप इसका जो है comment सेक्शन में बताएं, फिर मैं आपको बताऊंगा आपका आंसर राइट है या रॉन्ग है। तो ज़रूर जो है इसका आंसर comment सेक्शन में बताएं, और जब भी क्वेश्चन का आंसर देते हैं तो वहाँ पे क्वेश्चन नंबर जरूर डालें कि आप कौन से क्वेश्चन का आंसर दे रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो है comment करेंगे इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्वव्यापी जुड़ाव का अर्थ किस भावना से है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा विश्वव्यापी जुड़ाव का अर्थ है एकता की भावना से है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक दलीय प्रभुत्व का क्या अर्थ है? तो एक दलीय प्रभुत्व का क्या अर्थ है? एक दलीय प्रभुत्व का अर्थ है एक ही सरकार या एक ही पार्टी का दबदबा होना। इसके अंतर्गत दूसरे दलों को मान्यता नहीं दी जाती। एक दलीय प्रभुत्व से तात्पर्य उस राजनीतिक व्यवस्था से है जहां केवल एक ही दल का ही प्रभुत्व होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुट निरपेक्षता का क्या अर्थ है? तो किसी विवाद के संदर्भ में यह जानते हुए कि कौन सही है कौन गलत है, किसी का पक्ष नहीं लेना जो है तटस्थता है। किंतु गुट निरपेक्षता का आशय है कि सही और गलत में विभेद करते हुए सदैव सही का जो है समर्थन करना, इसी को गुट निरपेक्षता बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में विदेशी, विदेश नीति के कोई दो लक्षण बताइए। यहाँ पे आपको कोई भी दो लक्षण बताने हैं, यहाँ पे तीन लिखे गए हैं, आप कोई भी दो बता सकते हैं। तो इसमें पहला है असंलग्नता की नीति भारतीय विदेश नीति के प्रमुख विशेषता है। सेकंड है प्रत्येक राष्ट्र एक दूसरे के साथ समानता का व्यवहार करे तथा पारस्परिक हित में सहयोग करे। और नेक्स्ट है शांतिपूर्ण सह अस्तित्व की नीति का सभी राष्ट्र पालन करे। तो कोई भी आपको दो लक्षण लिखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रेस सेंसरशिप किसे कहा जाता है? तो जब किसी राजनीतिक दल द्वारा किसी विशेष जानकारी अथवा सूचना को जन समुदाय तक पहुंचाने से रोका अथवा प्रतिबंधित किया जाता है तो इसे, इसी घटना को जो है प्रेस सेंसरशिप कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्षेत्रवाद से आपका क्या अभिप्राय है? क्षेत्रवाद या क्षेत्रीयता एक विशेष, एक क्षेत्र विशेष में निवास करने वाले लोगों के उनके क्षेत्र के प्रति एक विशेष लगाव व अपनेपन की भावना है, जिसे कि कुछ सामान्य आदर्श, व्यवहार, विचार और विश्वास के रूप में अभिव्यक्त किया जाता है। क्षेत्रवाद के अर्थ में हम कह सकते हैं कि एक देश में या तो देश के किसी भाग में निवास करने वाला लोगों के छोटे समूह से है जो आर्थिक, भौगोलिक, सामाजिक आदि कारणों से अपने पृथक अस्तित्व के लिए जागरूक हों। साधारण से अर्थ में क्षेत्रवाद किसी क्षेत्र के लोगों की उस भावना व प्रयत्नों से है जिनके द्वारा वे अपने क्षेत्र विशेष के लिए आर्थिक, राजनीतिक और सामाजिक हितों में वृद्धि चाहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द्विध्रुवीय विश्व के पतन से आप क्या समझते हैं? लगभग संपूर्ण विश्व इन दो गुटों में था, इसलिए विश्व को दो द्विध्रुवीय कहा जाता है। परंतु उन्नीस सौ इक्यानवे में सोवियत संघ का विघटन हो जाने से विश्व का एक ध्रुव समाप्त हो गया। इसी को द्विध्रुवीय विश्व का पतन कहा जाता है। अमेरिका गुट में फूट द्विध्रुवीय विश्व के पतन का एक प्रमुख कारण अमेरिकी गुट में फूट पड़ना था। फ्रांस और इंग्लैंड जैसे देश अमेरिका पर अविश्वास करने लगे थे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोवियत प्रणाली की कोई दो विशेषता लिखिए। तो इसमें पहली है सोवियत आर्थिक प्रणाली योजनाबद्ध योजनाबद्ध एवं राज्य के नियंत्रण में थी। नेक्स्ट है सोवियत संघ में संपत्ति पर राज्य का स्वामित्व एवं नियंत्रण था। नेक्स्ट है सोवियत संघ की संचार प्रणाली बहुत उन्नत थी, जिसके इसके दूर दराज के क्षेत्र भी आवागमन की सुव्यवस्थित एवं विशाल प्रणाली के कारण आपस में जुड़े हुए थे। ठीक है, तो यहाँ पे कोई भी आपको जो है दो पूछे हैं तो आप कोई भी तीन जो है यहाँ पे तीन लिखेंगे, इनमें से कोई भी आप दो लिख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूरोपीय संघ की स्थापना कब और किस संधि के द्वारा हुई? तो यूरोपीय संघ की स्थापना जो है एक नवंबर उन्नीस सौ तिरानवे में हुई। यह संगठन यूरोप में राजनीतिक और आर्थिक एकीकरण की भावना से जो है मास्ट्रिच संधि संधि के द्वारा बनाया गया। ठीक है, तो इसकी स्थापना एक नवंबर उन्नीस सौ तिरानवे में हुई। संधि का नाम है मास्ट्रिच संधि। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र संघ के महासचिव का चुनाव कैसे होता है? आजकल इस पद को, को इस पद पर कौन कार्य कर रहा है? तो संयुक्त राष्ट्र संघ के महासचिव की नियुक्ति राष्ट्र मंत्रिपरिषद की सिफारिशों पर महासभा महासभा द्वारा की जाती है। इसकी नियुक्ति सुरक्षा परिषद की संस जो है संस्तुति पर महासभा द्वारा पाँच वर्ष के लिए की जाती है। वह दोबारा भी चुना जा सकता है। और जो है एंटोनियो गुटेरेस इस पद पर कार्य कर रहे हैं। ठीक है, तो ये जो है आपको याद रखना, इस पद पे जो है अभी ये कार्य कर रहे हैं एंटोनियो गुटेरेस। ठीक है, हो सकता है इन फ्यूचर ये जो वीडियो आप बाद में देखें तो ये चेंज भी हो सकते हैं, तो ये आपको याद रखना, अभी प्रेजेंट में जो है ये नाम याद रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निर्जन वन क्षेत्र क्या है? तो निर्जन वन से आस आशय इस प्रकार के वनों से है जिसमें मनुष्य एवं जानवर नहीं पाए जाते। उत्तरी गोलार्ध के कई देशों में निर्जन वन पाए जाते हैं। इस गोलार्ध के देशों में वन को निर्जन प्रांत के रूप में देखा जाता है जहां पर लोग नहीं रहते। इस प्रकार का दृष्टिकोण मनुष्य को प्रकृति के एक अंग के रूप में स्वीकार नहीं करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत के सम्मुख उपस्थित किन्हीं चार चुनौतियों का वर्णन करें। तो इसमें पहली चुनौती है विभाजन। विभाजन को बड़े पैमाने पर सांप्रदायिक हिंसा के रूप में चिन्हित किया गया था। इसके अलावा विभाजन के कारण ही कश्मीर समस्या की उत्पत्ति हुई थी और उसके परिणाम स्वरूप पाकिस्तान के साथ युद्ध भी हुआ। साथ ही भारत को बड़ी संख्या में शरण जो है शरणार्थियों को पुनर्वास प्रदान करने की आवश्यकता थी। बड़े पैमाने पर गरीबी और निरक्षरता, ठीक है, तो ये जो है इसका नेक्स्ट पॉइंट है। यहाँ पे जो आप नेक्स्ट पॉइंट को समझ सकते हैं। स्वतंत्रता के समय भारत में लगभग 80 प्रतिशत या लगभग 250 मिलियन आबादी गरीबी थी। अकाल और भूख से भारत को अपने खाद्य सुरक्षा के लिए बाहरी मदद कर जो है लेने हेतु प्रेरित किया। ठीक है, ये जो है पॉइंट आप इसको जो है सेकंड नंबर पे मान सकते हैं, ये सेकंड पॉइंट है। नेक्स्ट यहाँ पे जो है बाई मिस्टेक ये सेकंड पॉइंट लिख दिया, यहाँ पे थर्ड पॉइंट है ये। तो नेक्स्ट पॉइंट है विविधता में एकता सुनिश्चित करना। एक नए स्वतंत्र भारत जिसे मुख्य <coughs> सॉरी, मुख्य रूप से रियासतों को आत्मसात करने से उत्पन्न चुनौतियों के कारण देश की एकता और संप्रभुता को बनाए रखने की आवश्यकता थी। ब्रिटिश भारतीय प्रांतों की सीमाओं को सांस्कृतिक और भाषाई एकता के बारे में सोचे बिना जो है, जो बेतरतीब ढंग से खींचा गया था। नेक्स्ट है कम आर्थिक क्षमता। तो भारत में स्थिर कृषि और निम्न औद्योगिक आधार जैसी समस्याएं मौजूद थी। वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत के सकल घरेलू उत्पाद में कृषि का जो है चौवन प्रतिशत हिस्सा था। स्वतंत्रता के समय भारत की साठ प्रतिशत जनसंख्या जीविका के लिए कृषि पर निर्भर थी। नेक्स्ट पॉइंट है शीत युद्ध तनाव। अधिकांश विकासशील देश संयुक्त राज्य अमेरिका या सोवियत संघ की दो महाशक्तियों में से किसी एक से जुड़े हुए थे। भारत ने शीत युद्ध की राजनीति से दूर रहने और इसके आंतरिक विकास पर ध्यान केंद्रित करने के लिए गुटनिरपेक्षता की नीति का पालन किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विकास के किन्हीं चार उद्देश्यों का वर्णन कीजिए, यानी कि कोई भी चार उद्देश्य। पहला है न्यूनतम आवश्यकताओं की पूर्ति। विकास का प्रथम महत्वपूर्ण लक्ष्य गरीबी, गरीब जनता की न्यूनतम आवश्यकताओं की पूर्ति करना है। चिकित्सा सुविधाएं, स्वास्थ्य, पेयजल, कपड़ा, मकान, भोजन आदि आवश्यक पदार्थों की सुविधा आम जनता को दी जाएगी। नेक्स्ट पॉइंट है गरीबी व बेरोजगारी दूर करना। पिछड़े तथा विकासशील देशों का एक महत्वपूर्ण लक्ष्य आर्थिक पुनर्निर्माण करके गरीबी और बेरोजगारी को दूर करना है। विकसित देश भी बेरोजगारी की समस्या को हल करने के लिए प्रयास कर रहे हैं। नेक्स्ट पॉइंट है प्राकृतिक साधनों का विकास। जो है विकासशील देशों का लक्ष्य प्राकृतिक साधनों का शोषण करके देश का आर्थिक विकास करना है। नेक्स्ट पॉइंट है विकास की ऊंची दर। आर्थिक समस्याओं के समाधान के लिए आर्थिक विकास की ऊंची दर को प्राप्त करने का लक्ष्य निर्धारित किया गया था है। इसके लिए यह आवश्यक है कि राष्ट्रीय आय और शुद्ध प्रति व्यक्ति आय में वृद्धि की जाए। नेक्स्ट पॉइंट है आत्मनिर्भर। अल्प विकसित और विकासशील देशों का लक्ष्य अपने देश को आत्मनिर्भर बनाना है। नेक्स्ट पॉइंट है समाज कल्याण के कार्य। विकासशील देश लोगों के आर्थिक तथा समाज कल्याण के कार्यों को निम्न स्तर के लोगों तक पहुंचाने का लक्ष्य रखते हैं। गरीब वर्गों और विशेषकर ग्रामीण क्षेत्रों के लिए सरकार को भारी निवेश का रास्ता अपनाना पड़ेगा। विश्व के अनेक देशों में बेरोजगारी भत्ता यानी कि अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंस दिया जाता है। विश्व के अनेक विकसित देशों में बेरोजगारी, बेरोजगारों को बेरोजगारी भत्ता। नेक्स्ट यहाँ पे देख सकते हैं निःशुल्क तथा अनिवार्य प्राइमरी शिक्षा, वृद्धों को पेंशन इत्यादि अनेक सुविधाएं दी गई हैं और विकासशील देश इन सुविधाओं को देने का प्रयास कर रहे हैं। नेक्स्ट पॉइंट है लोकतांत्रिक पद्धति से विकास। लोकतंत्र पद्धति के द्वारा ही विकास कार्य किए जाने चाहिए। लोकतंत्र विकास का विरोधी नहीं है। यह ठीक है कि अधिनायकवादी देशों में विकास की गति तीव्र होती है और अधिनायक विकास की जो दिशा तय करता है उसी दिशा में विकास होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है 1960 के दशक में दशक को एक खतरनाक दशक क्यों कहा जाता है? आंसर है 1960 के दशक को खतरनाक दशक इसलिए कहा जाता है क्योंकि इस दशक में भारत को कई पक्षों से समस्याओं का सामना करना पड़ा। राजनीतिक स्तर पर पंडित जवाहरलाल नेहरू की मृत्यु तथा 1966 में उनके उत्तराधिकारी श्री लाल बहादुर शास्त्री की मृत्यु भारत के लिए अपूरणीय स्थिति है, स्थिति। इसके साथ साथ इस दशक में भारत के दो युद्धों को सामना करना पड़ा। उन्नीस सौ बासठ में चीन ने भारत पर आक्रमण किया, उन्नीस सौ पैंसठ में पाकिस्तान ने भारत पर आक्रमण किया। इसी दशक में भारत में भारी खाद्यान्न संकट पैदा हुआ। इसी दशक में भारत में गरीबी, असमानता, सांप्रदायिकता और क्षेत्र विवाद भी अनसुलझे थे। इसके अतिरिक्त उन्नीस सौ उनहत्तर में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का विभाजन हो गया, इसलिए 1960 के दशक को खतरनाक दशक कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय समाज में महिलाओं की स्थिति की निम्न स्थितियों यानी कि जो उनकी स्थिति वो कमजोर है, कोई चार कारण का उल्लेख कीजिए। पहला है आर्थिक निर्भरता। स्त्रियों को अपने भरण पोषण के लिए पुरुषों पर निर्भर रहना पड़ता था। स्त्रियों को घर की चार दीवारी से बाहर निकलकर नौकरी, व्यवसाय व अन्य साधन द्वारा धन कमाने की आज्ञा नहीं थी। आर्थिक निर्भरता के कारण पुरुषों की प्रभुता उन पर हावी थी और उन्हें पुरुषों के अधीन रहना पड़ता था। पुरुषों पर आश्रित होने के कारण ही उनका समाज में जो है परिस्थिति नीची थी। नेक्स्ट पॉइंट है अशिक्षा। प्राचीन काल में स्त्री शिक्षा का कम प्रचलन था। अशिक्षा और अज्ञानता के कारण स्त्रियों में अंधविश्वास, कुरीतियाँ और रूढ़िवादिता का बोलबाला था। अशिक्षित नारी को अपने अधिकारों का ज्ञान नहीं था। वह पति को परमेश्वर मानकर उनका शोषण और अन्याय सहते हुए निम्न स्तर का जीवन यापन करने के लिए विवश थी। नेक्स्ट पॉइंट है बाल विवाह। प्राचीन काल में भारत में बाल विवाहों का प्रचलन था। बाल विवाहों के कारण बाल विधवाओं की संख्या बढ़ गई थी। बाल विधवाओं का जीवन दयनीय था, वे समाज पर भार थी। बाल विवाह पद्धति ने नारी के समाज में परिस्थिति नीचे बना दी थी। नेक्स्ट पॉइंट है पुरुष प्रधान समाज। प्राचीन भारतीय समाज पुरुष प्रधान था। पुरुष स्त्री को अपने नियंत्रण में रखने और उसे अपने से नीचा समझने की प्रवृत्ति रखता था। पुरुष को इस अहम भाव ने भी समाज में नारी की परिस्थिति का, परिस्थिति को नीचा बना दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गठबंधन सरकार के किन्हीं चार लक्षणों का वर्णन करें। गठबंधन सरकार को जो है मिली जुली सरकार भी कहते हैं। तो इसमें यहाँ पे जो है चार लक्षण बताने इसमें। तो इसमें सबसे पहले देखिए, गठबंधन सरकार में कम से कम दो दल भागीदार होते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, भागीदार दल गठबंधन गठबंधन की राजनीति को कुछ प्राप्त करने के लिए अपनाते हैं। लक्ष्य सारभूत रूप से कुछ प्राप्ति का हो सकता है या मनोवैज्ञानिक रूप से प्राप्ति का।
नेक्स्ट है, गठबंधन एक अस्थायी प्रबंध होता है। नेक्स्ट पॉइंट है, गठबंधन सरकार का गठन समझौते के आधार पर होता है। इसमें कठोर सिद्धांतवादी राजनीति के लिए कोई स्थान नहीं होता, अर्थात मिलीजुली सरकारें यथार्थवाद पर आधारित होती हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, गठबंधन का प्रत्येक प्रमुख भागीदार दल अपनी राजनीतिक शक्ति में वृद्धि कर अकेले ही सत्ता प्राप्त करने की जो इच्छा रखता है। नेक्स्ट पॉइंट है, नई अंतर्राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था की आवश्यकताओं के किन्हीं चार कारणों का उल्लेख कीजिए। देखिए, नई अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक व्यवस्था की जोरदार मांग का प्रादुर्भाव युद्धोत्तर काल की अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था में गंभीर तथा महान परिवर्तनों के कारण हुआ। पहले पहल यूरोप की दुर्बल व्यवस्था, दो शक्तियों का उदय, शीत युद्ध का प्रादुर्भाव, साम्राज्यवाद विरोधी तथा उपनिवेशवाद विरोधी आंदोलन, उपनिवेशों को समाप्त करने की तेज प्रक्रिया का प्रादुर्भाव आदि विश्व के राजनीतिक मानचित्रों में तेजी से होने वाले परिवर्तन ऐसे परिवर्तन के लिए उत्तरदायी बने। बाद में एशिया, अफ्रीका तथा लैटिन अमेरिका में उदय होने वाले नए राज्यों में नई जागृति का प्रादुर्भाव तथा इसका विस्तार यूरोपीय राष्ट्रों द्वारा आर्थिक सुधार, भारत तथा ब्राजील जैसे स्थानीय तिम जो है तिमिंगलों का उत्थान, भूतपूर्व सोवियत संघ और अमेरिका के बीच सीधे टकराव से सीमित टकराव की स्थिति में परिवर्तन तथा बहुत से अन्य कारणों से अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में नए आर्थिक निर्णय सामने आए। नए राज्य तृतीय विश्व युद्ध द्वारा सामाजिक आर्थिक विकास में तथा अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में उचित भूमिका निभाने की वचनबद्धता ने भी अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में बहुत परिवर्तन उत्पन्न किए। 1970 के दशक के प्रारंभ में अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में आर्थिक विषय की प्रमुख विषय बन गया। आर्थिक विषय ही जो है प्रमुख विषय बन गया। लगभग इसी समय अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में एक नई प्रकार की स्थिति पैदा हो गई थी। इससे शीत युद्ध काल के तथाकथित आदेशों को की विचारधारा के महत्व को नगण्य कर दिया तथा विकास और अविकास के आर्थिक आधारों पर ध्यान केंद्रित किया। ऐसे समय में पूर्व के समाजवादी और पश्चिम के पूंजीवादी देशों के बीच विरोध का स्थान एक और भूतपूर्व उपनिवेशीय एवं अविकसित दक्षिणी गोलार्ध के निर्धन देशों अथवा तृतीय विश्व तथा दूसरी और उत्तरी गोलार्ध के तकनीकी तथा आर्थिक रूप से विकसित साधन संपन्न देशों अर्थात दो विकसित देशों के बीच विरोध ने ले लिया। इस तरह नई आर्थिक जागृति तथा अंतर्राष्ट्रीय संबंधों के कारण विकसित और कम विकसित देशों के बीच विरोध दोनों ने मिलकर नई अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक व्यवस्था के दृष्टिकोण से उत्तर दक्षिणी विरोध का रूप धारण कर लिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है सोवियत संघ। नेक्स्ट क्वेश्चन है सोवियत संघ के विघटन के कोई चार कारण दिखने हैं। तो इसमें देखिए पहला कारण है साम्यवादी तानाशाही।
सोवियत संघ में एक ही राजनीतिक दल यानी कि साम्यवादी दल था और इस दल के अलावा कोई अन्य दल स्थापित नहीं किया जा सकता था, न ही कोई अन्य उस दल की आलोचना कर सकता था। अर्थात एक ही शक्तिशाली दल दल होने की वजह से शासन ने अपनी शक्तियों का दुरुपयोग करना आरंभ कर दिया। सोवियत संघ के नागरिकों के पास कोई भी मौलिक अधिकार नहीं थे और इस वजह से नागरिक राजनीतिक रूप से अंदर ही अंदर शासन के विरुद्ध होने लगे। सोवियत संघ के नागरिकों को अपने विचारों को अभिव्यक्त करने की स्वतंत्रता भी प्राप्त नहीं थी। उनके विचारों में लगातार नियंत्रण की वजह से नागरिकों में क्रोध उत्पन्न होने लगा। इसके अलावा नागरिक शासन के कार्यों में भी भागीदारी नहीं ले सकते थे। वे केवल शासन की बनाई नई नीतियों पर ही कार्य कर सकते थे। धीरे धीरे इन सभी विपरीत स्थितियों ने बड़ा रूप धारण कर लिया, जो सोवियत संघ के विघटन का प्रमुख कारण था। सेकंड पॉइंट की बात करें, गिरती हुई अर्थव्यवस्था। सत्तर के दशक के अंत तक सोवियत संघ का सकल घरेलू उत्पाद बहुत कम होने लगा था, अर्थात सोवियत संघ का विकास विकास दर बहुत कम हो गई थी। सोवियत संघ के कृषि एवं औद्योगिक उत्पादन में तेजी से गिरावट आने लगी तथा जिन वस्तुओं का सोवियत संघ निर्यात करता था, अब उसे वे सब आयात करना पड़ता था। साम्यवादी देशों को आर्थिक एवं सैन्य रूप से सहायता करने का बोझ सोवियत संघ पर ही था। इसके अलावा सोवियत संघ एकमात्र लक्ष्य पश्चिमी देशों से आगे निकलना था, जिसकी वजह से उसने अंधाधुंध सैन्य खर्च किया। अंततः इन सभी कारणों की वजह से सोवियत संघ का विघटन हो गया था। नेक्स्ट पॉइंट की बात करें तो अन्य देशों के साथ प्रतिस्पर्धा। सोवियत संघ की सबसे बड़ी गलती यह रही कि उसने स्वयं सुरक्षित रहने की अपेक्षा दूसरे देशों के साथ प्रतिस्पर्धा करनी जो है आरंभ कर दी। उसने शस्त्रों एवं अंतरिक्ष अनुसंधानों में इतना अधिक धन व्यय किया कि वह कुछ समय पश्चात स्वयं ही कमजोर पड़ गया। इसके अलावा जो सोवियत संघ सबसे अधिक शक्तिशाली हुआ करता था, अस्सी के दशक आने पर वह पश्चिमी देशों से सूचना एवं तकनीक के क्षेत्र में बहुत पिछड़ गया था। यह खबर संपूर्ण नागरिकों व विश्व में फैल गई। अंततः सोवियत संघ का विघटन हो गया। नेक्स्ट पॉइंट की बात करें तो नौकरशाही का बोलबाला। नौकरशाही एवं स्थानीय कर्मचारी व अधिकारी होते हैं जो सरकार के लिए कार्यरत होते हैं। इन कर्मचारी एवं अधिकारियों को सरकारी नीतियों को नागरिकों में लागू करने का अधिकार प्राप्त था, परंतु कुछ समय बाद यह अधिकारी गैर जिम्मेदार होने लगे। वे अपनी जिम्मेदारियों करते हुए एवं नागरिकों के प्रति पूरी तरह से गैर जिम्मेदार होने लगे और अंत में लोगों के बीच भी अधिकारी और शासन के प्रति प्रति क्रोध तो उत्पन्न हुआ ही, साथ में सोवियत संघ प्रशासन में भ्रष्टाचार ने बहुत बड़ा रूप धारण कर लिया। यही वजह सोवियत संघ के विघटन का कारण था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत और पाकिस्तान द्वारा जारी किए गए लाहौर घोषणा पत्र की मुख्य बातें क्या थी? तो इसमें पहला है, नियमित अंतराल पर दोनों देशों के विदेश मंत्री बैठक करेंगे और आपसी हितों पर, हितों के मुद्दे पर चर्चा करेंगे। नेक्स्ट पॉइंट है, विश्व व्यापार से जुड़े मुद्दे पर विचार विमर्श की सहमति। नेक्स्ट पॉइंट है, वीजा नियमों को आसान बनाना, युद्ध बंदियों या असैनिक बंदियों की जांच के लिए मंत्री स्तर पर दो सदस्यीय समिति का गठन। नेक्स्ट है, सुरक्षा धारणाओं और परमाणु सिद्धांतों पर विचार विमर्श करेंगे। नेक्स्ट है, मिसाइल उड्डयन परीक्षणों की पूर्ण सूचना देंगे, यानी पूर्व सूचना देंगे, पहली सूचना। नेक्स्ट है, परमाणु खतरे को कम करने के लिए राष्ट्रीय स्तर पर कदम उठाएंगे। नेक्स्ट है, पहले न्यूक्लियर टेस्ट न करने के वादे का पालन करेंगे। नेक्स्ट पॉइंट है, यूएन चार्ट के सिद्धांतों और लक्ष्यों के प्रति प्रतिबद्धता निभाएंगे। नेक्स्ट है, आपसी विश्वास के लिए समय समय पर विचार विमर्श। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुरक्षा परिषद के संगठन जो है संगठन शक्तियों एवं कार्यों का वर्णन करें। संयुक्त राष्ट्र संघ का सबसे जो है संयुक्त राष्ट्र संघ का सबसे शक्तिशाली अंग सुरक्षा परिषद है। इसमें कुल पंद्रह सदस्य हैं, जिसमें पांच स्थायी सदस्य अमेरिका, रूस, ब्रिटेन, फ्रांस और चीन है। दस अस्थायी सदस्य हैं जो दो वर्ष की अवधि के लिए चुने जाते हैं। स्थायी सदस्यों को वीटो यानी कि निषेधा निषेधाधिकार की शक्ति प्राप्त है। सुरक्षा परिषद में सदस्य सदस्यता प्रदान करते समय महासभा अंतर्राष्ट्रीय शांति व सुरक्षा में उन राष्ट्र के योगदान को भी ध्यान में रखती है। नेक्स्ट है सुरक्षा परिषद की शक्तियाँ। तो इसमें देखिए, यह अंतर्राष्ट्रीय शांति एवं सुरक्षा से संबंधित निर्णय लेती है, यह झगड़ों का निर्णय करती है और यदि उचित समझती है तो किसी भी देश के विरुद्ध शक्ति प्रयोग कर सकती है। नेक्स्ट है, यह महासभा के संयोग से नए सदस्य महासचिव एवं अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के न्यायाधीशों का चुनाव करती है। नेक्स्ट है, यह किसी देश द्वारा भेजी गई शिकायत पर विचार करती है और उसका निपटारा करती है। सुरक्षा परिषद के कार्य, यदि बात करें सुरक्षा परिषद के क्या कार्य हैं, तो इसमें फर्स्ट है, विश्व शांति एवं सुरक्षा के प्रति उत्तरदायी होती है। ये विरोधी देशों को बाध्य करती है, वे करती है कि वे विवाद का निपटारा शांतिपूर्ण तरीके से करें। नेक्स्ट पॉइंट है, सुरक्षा परिषद के अधिकार क्षेत्राधिकार में आने वाले बहुत से संगठनात्मक विषयों में उसे कानूनी रूप से बाध्यकारी अधिकार प्राप्त है। नए राष्ट्रों को संयुक्त राष्ट्र की सदस्य प्राप्त करना, महासचिव का चयन, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति आदि सभी ऐसे कार्य जो महासभा से मिलकर करती है, बाध्यकारी प्रमाण रखते हैं। नेक्स्ट पॉइंट की बात करें, सुरक्षा परिषद अपने आंतरिक मामलों का स्वयं निर्णय करती है। नेक्स्ट है, सुरक्षा परिषद शांति भंग करने वाले किसी भी देश के विरुद्ध कठोर कार्रवाई कर सकती है। नेक्स्ट है, यदि किसी राष्ट्र ने दूसरे राष्ट्र पर आक्रमण कर दिया है तो सुरक्षा परिषद को कूटनीतिक, आर्थिक तथा सैनिक कार्रवाई करने का आदेश देने का अधिकार है तथा सदस्य राष्ट्र चार्ट की इच्छा अनुसार उक्त निर्णय मानने तथा लागू करने को बाध्य है।
नेक्स्ट पॉइंट है, सुरक्षा परिषद की सिफारिश पर कोई भी राष्ट्र उन जिसके खिलाफ अनुशासन की कार्रवाई की गई थी, सदस्यता के अधिकार से अनिश्चित काल के लिए वंचित किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसी के यहाँ पे अथवा में एक और दिया गया है क्वेश्चन, मानव अधिकारों की सार्वभौमिक घोषणा के आधार पर मानव अधिकारों का वर्णन करें। देखिए, मानव अधिकारों का सीधा अभिप्राय है मानव प्लस अधिकार, अर्थात मानव के अधिकार। इस प्रकार मानवाधिकार वे अधिकार है जो सभी लोगों को मानव होने के नाते प्राप्त होने चाहिए। एक मानव के रूप में हर व्यक्ति विशिष्ट है और उसका सम्मान, उसका समान महत्व है। मानवाधिकार इसी धारणा पर आधारित है। अतः एक मानव होने के नाते हमें जो भी आवश्यक स्थितियाँ, वस्तुएं इत्यादि मिलनी चाहिए, उसे ही मानवाधिकार कहा जाता है। इस घोषणा के परिणाम स्वरूप संयुक्त राष्ट्र संघ ने 10 दिसंबर 1948 को मानवाधिकार की सार्वभौमिक घोषणा अंगीकार की। नेक्स्ट है मानवाधिकार का वर्णन। ठीक है, मानवाधिकारों का वर्णन यानी कौन कौन से मानवाधिकार हैं। देखिए, सबसे पहला है सब लोग गरिमा और अधिकार के मामले में स्वतंत्र बराबर के हकदार हैं। नेक्स्ट है प्रत्येक व्यक्ति को बिना किसी भेदभाव के सभी प्रकार के अधिकार और स्वतंत्रता दी गई है। नस्ल, रंग, लिंग, भाषा, धर्म, राजनीतिक या अन्य विचार, राष्ट्रीयता या सामाजिक उत्पत्ति, संपत्ति, जन्म आदि जैसी बातों पर कोई भेदभाव नहीं किया जा सकता। नेक्स्ट है प्रत्येक व्यक्ति को जीवन, आज़ादी और दैहिक सुरक्षा का अधिकार है। नेक्स्ट है किसी भी व्यक्ति को यातना नहीं दी जाएगी या इसके साथ क्रूर, अमानवीय एवं अपमानजनक व्यवहार नहीं किया जाएगा या उसे ऐसा दंड नहीं दिया जाएगा। नेक्स्ट है कानून के सामने समानता का अधिकार। नेक्स्ट है कानून के सामने सभी को समान संरक्षण का अधिकार, अपने बचाव में इंसाफ के लिए अदालत का दरवाजा दरवाजा खटखटाने का अधिकार। नेक्स्ट है मनमाने ढंग से की गई गिरफ्तारी, हिरासत में रखने या निर्वासन से आज़ादी का अधिकार। नेक्स्ट है किसी स्वतंत्रता के जरिए निष्पक्ष व सार्वजनिक सुनवाई का अधिकार। नेक्स्ट है जब तक अदालत दोषी करार नहीं देती उस वक्त तक निर्दोष होने का अधिकार। नेक्स्ट है प्रत्येक व्यक्ति की प्रत्येक राज्य की सीमा के सीमाओं के भीतर संचरण और निर्वास की स्वतंत्रता का अधिकार। प्रत्येक व्यक्ति को अपने देश को या किसी भी देश को छोड़ने और अपने देश में वापस आने का अधिकार। नेक्स्ट है प्रत्येक व्यक्ति को उत्पीड़न के कारण अन्य देशों में शरण मांगने और लेने का अधिकार है। इस अधिकार का अवलंब अराजनैतिक अपराधों का संयुक्त राष्ट्र के प्रयोजनों और सिद्धांतों के प्रतिकूल कार्यों से वास्तविक रूप से उद्धत अभियोजनाओं की दशा में नहीं लिया जा सकेगा। राष्ट्रीयता का अधिकार किसी भी व्यक्ति को मनमाने ढंग से न तो उसकी राष्ट्रीयता से और न ही राष्ट्रीयता परिवर्तित करने के अधिकार से वंचित किया जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट है वयस्क व्यक्ति पुरुषों और स्त्रियों का मूल वंश, राष्ट्रीयता या धर्म के कारण किसी भी सीमा के बिना विवाह करने और कुटुंब स्थापित करने का पूर्ण अधिकार है। वे विवाह के विषय में विवाहित जीवन काल में और उसके विघटन पर समान अधिकारों के हकदार हैं।
नेक्स्ट पॉइंट है, प्रत्येक व्यक्ति को अकेले या अन्य व्यक्तियों के साथ मिलकर संपत्ति का स्वामी बनने का अधिकार है। किसी को भी उसकी संपत्ति से मनमाने ढंग से वंचित नहीं किया जाएगा। प्रत्येक व्यक्ति को विचार, अंतःकरण और धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार है। नेक्स्ट है, प्रत्येक व्यक्ति को अभिमत और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार है। नेक्स्ट पॉइंट है, प्रत्येक व्यक्ति को शांतिपूर्वक सम्मिलन और संगम की स्वतंत्रता है। नेक्स्ट है, सरकार बनाने की गतिविधियों में हिस्सा लेने और सरकार चुनने का अधिकार प्रत्येक व्यक्ति को अपने देश की लोक सेवा में समान पहुँच का अधिकार है। नेक्स्ट है, प्रत्येक व्यक्ति को ऐसे जीवन स्तर का अधिकार है जो स्वयं उसके और उसके कुटुंब के स्वास्थ्य और कल्याण के लिए पर्याप्त है। इसके अंतर्गत भोजन, वस्त्र, मकान और चिकित्सा तथा आवश्यक सामाजिक सेवाएँ भी है और बेरोजगारी, रुग्णता, अशक्तता, वैधन्य, वृद्धावस्था या उसके नियंत्रण के बाहर परिस्थितियों में जीवन यापन के अभाव की दशा में सुरक्षा का अधिकार है। नेक्स्ट है, शिक्षा का अधिकार कम से कम प्राथमिक और मौलिक स्तर पर शिक्षा निःशुल्क होगी। नेक्स्ट पॉइंट है, प्रत्येक व्यक्ति को समुदाय के सांस्कृतिक जीवन में मुक्त रूप से भाग लेने का अधिकार है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पर्यावरण प्रदूषण के मुख्य आम प्रभाव का वर्णन कीजिए। सबसे पहले बात कर लेते हैं पर्यावरण प्रदूषण होता क्या है। पर्यावरण प्रदूषण का सामान्य अर्थ है हमारे पर्यावरण को दूषित हो जाना, हमारे पर्यावरण का दूषित हो जाना। पर्यावरण को निर्, पर्यावरण को निर्माण प्रकृति ने किया है। प्रकृति प्रदत्त पर्यावरण में जब किसी तत्व का अनुपात इस रूप में बदलने लगती है जिसका स्तर पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ने की संभावना होती है, तब कहा जाता है कि वातावरण प्रदूषित हो रहा है। उदाहरण के लिए यदि पर्यावरण के मुख्य भाग वायु में ऑक्सीजन के स्थान पर अन्य विषैली गैसों का अनुपात बढ़ जाए तो कहा जाएगा कि वायु प्रदूषण हो गया है। वातावरण में यहाँ पे जो है वातावरण आएगा। वातावरण के किसी भी भाग के दूषित हो जाने को पर्यावरण प्रदूषण कहा जाता है। यह प्रदूषण जल प्रदूषण, मृदा प्रदूषण, वायु प्रदूषण, ध्वनि प्रदूषण के रूप में हो सकता है। ठीक है, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे और दोनों जगह वातावरण आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सॉरी इसी का नेक्स्ट पार्ट है, प्रदूषण, पर्यावरण प्रदूषण के मुख्य आम प्रभाव क्या है। देखिए यहाँ पे ये नहीं पूछा गया कि मृदा प्रदूषण, जल, वायु और ध्वनि को जो है एक्सप्लेन करें। यहाँ पे पूछा गया यदि प्रदूषण होता है तो उसके क्या आम प्रभाव हैं। तो इसमें पहला प्रभाव है जन स्वास्थ्य पर प्रभाव। पर्यावरण प्रदूषण का सर्वाधिक प्रतिकूल प्रभाव जन स्वास्थ्य पर पड़ता है। जैसे जैसे पर्यावरण का अधिक प्रदूषण होने लगता है वैसे वैसे प्रदूषण जनित रोगों की दर एवं गंभीरता में वृद्धि होने लगती है। पर्यावरण के भिन्न भिन्न पक्षों में होने वाले प्रदूषण से भिन्न भिन्न प्रकार के रोग बढ़ते हैं। हम जानते हैं कि वायु प्रदूषण के परिणाम स्वरूप श्वसन तंत्र से संबंधित रोग अधिक प्रबल होते हैं। नेक्स्ट बात करें तो जल प्रदूषण से परिणाम स्वरूप पाचन तंत्र से संबंधित रोग अधिक फैलते हैं। ध्वनि प्रदूषण भी तांत्रिक तंत्र, हृदय और रक्तचाप संबंधी विकारों को जन्म देता है। इसके साथ साथ मानसिक स्वास्थ्य एवं व्यवहारगत सामान्यता को ध्वनि प्रदूषण विकृत कर देता है। अन्य प्रकार के प्रदूषण भी जन सामान्य को विभिन्न सामान्य एवं गंभीर रोगों का शिकार बनाते हैं। संक्षेप में कहा जा सकता है कि पर्यावरण प्रदूषण अनिवार्य रूप से जन स्वास्थ्य को प्रभावित करता है। प्रदूषित पर्यावरण में रहने वाले व्यक्तियों की औसत आयु भी घटती है तथा स्वास्थ्य पर सामान्य स्तर स्तर भी निम्न रहता है। इसमें अगर नेक्स्ट पॉइंट की बात करें, व्यक्तिगत कार्य क्षमता पर प्रभाव। तो व्यक्ति एवं समाज की प्रगति में संबंधित व्यक्तियों की कार्य क्षमता का विशेष महत्व होता है। यदि व्यक्ति की कार्य क्षमता सामान्य या सामान्य से अधिक हो तो वह व्यक्ति निश्चित रूप से प्रगति के मार्ग पर मार्ग पर अग्रसर होता है तथा समृद्ध बन सकता है। जहाँ तक पर्यावरण प्रदूषण का प्रश्न है, इसके परिणाम स्वरूप व्यक्ति की कार्य क्षमता अनिवार्य रूप से घटती है। हम जानते हैं कि पर्यावरण प्रदूषण के परिणाम स्वरूप जन स्वास्थ्य का स्तर निम्न होता है। निम्न स्वास्थ्य स्तर वाला व्यक्ति न तो अपने कार्य को कुशलतापूर्वक कर सकता है, सकती है, न ही इसकी उत्पादन क्षमता सामान्य रह सकती है। ये दोनों ही स्थितियाँ व्यक्ति एवं समाज के लिए हानिकारक सिद्ध होती हैं। वास्तव में प्रदूषित वातावरण में भले ही व्यक्ति अस्वस्थ न भी हो तो भी उसकी चुस्ती एवं स्फूर्ति तो घट ही जाती है। यदि कारक व्यक्ति की क्षमता, कार्य क्षमता को घटाने के लिए पर्याप्त होता है। ठीक है, यही कारक। नेक्स्ट बात करिए आर्थिक जीवन पर प्रभाव। व्यक्ति, समाज एवं राष्ट्र की आर्थिक स्थिति पर भी पर्यावरण प्रदूषण का उल्लेखनीय प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है। वास्तव में यदि व्यक्ति के स्वास्थ्य का स्तर निम्न हो और उसकी कार्य क्षमता भी कम हो तो वह अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए समुचित धन कदापि अर्जित नहीं कर सकता। पर्यावरण प्रदूषण की परिणाम स्वरूप व्यक्ति की उत्पादन क्षमता घट जाती है। इसके साथ साथ यह भी सत्य है कि यदि व्यक्ति अथवा उसके परिवार का कोई सदस्य प्रदूषण का शिकार होकर किन्हीं साधारण एवं या गंभीर रोगों से ग्रस्त रहता है तो उसके उपचार का भी पर्याप्त व्यय करना पड़ सकता है। इससे भी व्यक्ति एवं परिवार का बजट बिगड़ जाता है तथा व्यक्ति एवं परिवार की आर्थिक स्थिति निम्न हो जाती है। इस प्रकार स्पष्ट है कि पर्यावरण प्रदूषण के प्रभाव से व्यक्ति की आर्थिक स्थिति प्रत्यक्ष एवं परोक्ष दोनों ही रूप में कुप्रभावित होती है। इसी कारक के प्रबल विस्तृत हो जाने पर समाज एवं राष्ट्र की आर्थिक स्थिति भी प्रभावित होती है। नेक्स्ट यहाँ पे इसी के अथवा में एक और क्वेश्चन दिया गया है कि वैश्वीकरण का क्या अर्थ है, वैश्वीकरण के मुख्य उद्देश्यों का वर्णन करें। सबसे पहले बात कर लेते हैं वैश्वीकरण क्या है। तो देश की अर्थव्यवस्था को विश्व की अर्थव्यवस्था के साथ एकीकृत करना ही वैश्वीकरण यानी कि ग्लोबलाइजेशन कहलाता है। स्थानीय या क्षेत्रीय वस्तुओं या घटनाओं का विश्व स्तर पर रूपांतरण होने की प्रक्रिया ही विश्व विश्वकरण है, सॉरी वैश्वीकरण है, ग्लोबलाइजेशन है। वैश्वीकरण दुनिया भर में लोगों, कंपनियों और सरकारों के बीच परस्पर क्रिया और एकीकरण की प्रक्रिया है। विश्व स्तर पर क्षेत्रीय वस्तुओं और घटनाओं के रूपांतरण की प्रक्रिया को वैश्वीकरण कहते हैं। वैश्वीकरण एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक एवं तकनीकी ताकतों का संयोजन होता है।
वैश्वीकरण विभिन्न देशों के लोगों, कंपनियों, सरकारों के बीच बातचीत और एकीकरण की प्रक्रिया है। वैश्वीकरण में संपूर्ण विश्व को एक बाजार के रूप में प्रदान किया जाता है। वैश्वीकरण से आशय विश्व अर्थव्यवस्था में आए खुलेपन, बढ़ती हुई आत्मनिर्भरता तथा आर्थिक एकीकरण के फैलाव से है। इसके अंतर्गत विश्व बाजारों के मध्य पारस्परिक निर्भरता उत्पन्न होती है। व्यवसाय देशों की सीमाओं को पार करके विश्वव्यापी रूप धारण कर लेते हैं। वैश्वीकरण के द्वारा ऐसे प्रयास किए जाते हैं कि विश्व के सभी देश व्यवसाय एवं उद्योग के क्षेत्र में एक दूसरे के साथ सहयोग एवं समन्वय स्थापित करें। एक व्यक्तिगत स्तर पर वैश्वीकरण जीवन के मानक, जीवन की गुणवत्ता दोनों को प्रभावित करता है। नेक्स्ट बात करें वैश्वीकरण के मुख्य उद्देश्य क्या है, तो इसमें पहला है आर्थिक समानता। वैश्वीकरण के प्रमुख उद्देश्य होते हैं देश में फैली आर्थिक असमानताओं को दूर करना, ताकि इन आर्थिक असमानताओं को दूर कर अल्प विकसित और विकासशील देशों को विकसित देशों की श्रेणी में लाया जा सके। नेक्स्ट पॉइंट है विकास हेतु नवीन साझेदारी करना। वैश्वीकरण में यही प्रयास होता है कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर नई संधियां और नई संगठनों के साथ देश की अर्थव्यवस्था में सर्वत्र विकास की राह सुनिश्चित की जाए। नेक्स्ट पॉइंट है विश्व बंधुत्व की भावना का विकास करना। वैश्वीकरण के बहाने विश्व बंधुत्व की भावना का विकास होता है। यदि देश में प्राकृतिक या अप्राकृतिक विपत्ति आ जाए तो शेष विश्व के देशों का यथासंभव भरपूर आर्थिक और मानवीय सहयोग प्राप्त होता है। इस उद्देश्य होते हैं जिसके कारण विश्व में अनेक देश वैश्वीकरण को स्वीकार करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सहयोग। विश्व के सदस्य देशों का अंतर्राष्ट्रीय सहयोग पाना भी एक उद्देश्य होता है। व्यापारिक संबंध बनाए रखने हेतु किसी भी देश द्वारा अन्य देशों के लिए अपने स्तर पर सहयोग देना, सीमा के अंदर अनुमति देना भी वैश्वीकरण का एक उदाहरण है। उदाहरण के लिए अन्य देशों तक पहुंचाई जाने वाली गैस पाइपलाइन को पाकिस्तान ने अपने क्षेत्र से होकर जाने की अनुमति दी है। ठीक है, तो यहाँ तक जो वीडियो अपनी कंप्लीट हो चुकी है, वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। यदि आपको और भी सब्जेक्ट के सॉल्व क्वेश्चन पेपर की वीडियो देखनी है तो मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर जाके देख सकते हैं। एक क्वेश्चन का आंसर आपसे मैंने पूछा है, अगर आपने वीडियो को ध्यान से देखा होगा उसका आंसर का आप जो है मुझे comment जरूर करें, फिर मैं आपको बताऊंगा आपका आंसर राइट है या रॉन्ग है। ठीक है, यदि आपको क्वेश्चन पेपर की जो है पीडीएफ डाउनलोड करनी है विद आंसर, तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको वेबसाइट का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप इनको डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही साथ यदि आप मुझे Facebook, Instagram और Telegram पे फॉलो करना चाहते हैं तो उसका लिंक भी आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप मुझे डायरेक्ट फॉलो कर सकते हैं। Thanks for watching.